और अब बात करते हैं राजिस्थान के भीलवारा की बहाँ पर भी नॉन स्टॉप लगतार बारिश हो रही है जुसे लोगों की मुश्किले काफी बढ़ाद बारिश का दौर ऐसा है कि कई जगर वाइक बह गई तो कई जगर लोगों की जान जाते जाते बचे इसकती कैसी है देखे रिपोर्ट में पूरी दस्पीर जहा तक नजर घुमाएंगे सिर्फ सैलाब ही सैलाब नजर आएगा हर तरफ पानी का कबजा ऐसा है कि चान पर बनाई है नदी में भयंकर उफान है और इसी उफान के बीच फसा है एक शक्स किनारे पर काफी भीड जमा है शक्स को बचाने की कोशिशे भी की जा रही है लेकिन वो नदी में इतने आगे तक फसा है कि वहां तक कोई तैर कर ही पहुँच सकता है बाड और बारिश की कहर कि ये तस्वीरे राजिस्थान के भीलवाडा से सामने आई है जहां एक बाइक सवार पुलिया से पानी में बहकर नदी में जा गिरा बहाव इतना तेज था कि शक्स को बचाना काफी मुश्किल हो गया पहले स्थानिय लोगों ने ही युवक को बचाने की कोश्चिश की लेकिन कामयाबी ना मिलने पर तुरंत रेस्क्यू टीम को बुलाया गया उफान में भसे युवक ने रेस्क्यू टीम के आने तक चट्टान का सहरा लेकर अपनी सुरक्षा की मौके पर पहुँची रेस्क्यू टीम ने युवक को रेस्क्यू कर उसकी जान बचाई भीलवाडा से ही सामने आया एक और वीडियो देखिए कोठारी नदी का जल स्थर बढ़ने से कई हाथ से हो रही है ऐसी ही एक तस्वीर सामने आयी नदी में एक ट्रेक्टर ट्रॉली डूब रही है हाथ से को देख लोगों में चीक पुकार मजगे लेकिन कोई भी इस ट्रیک्टर ट्रॉली को डूबने से बचा नहीं पाया गनीमत ये रही कि ट्रेक्टर ट्रॉली ड्राइवर ने किसी तरह बाहर निकल कर अपनी जान बचा ली हाथ सा तब हुआ जब ट्रेक्टर ट्रॉली चालक ने उफंती नदी को पार करने की कोशिश की राजिस्तान में बाड और बारिश ते न सिर्फ भीलवाडा जिला ही बलकि कई जिलों में हाल बेहाल है मौसम विभाग ने भीलवाडा समेत पांच जिलों में अगले तीन दिन तक भारी बारिश का अलट जारी किया है